महापुरुषों प्यार से कहिए धन निरंकार जी। सतगुरु की कृपा तो सभी प्राणियों पर एक सी बरस रही होती है, परंतु इस कृपा का पात्र कोई कोई ही बनता है। ऐसा गुरसिख ही अपने जीवन को तो सहज आनंद में व्यतीत करता ही है, पर अपने व्यवहार से व किरदार से दूसरों के लिए भी प्रेरणा का स्रोत बनता है। उत्तम विचार और सद्व्यवहार जीवन का सहज गुण बन जाता है। इस निरंकार प्रभु की ओर से प्राप्त हुई तन मन की शक्तियों को प्रसन्नता पूर्वक सदगुरु के चरणों में अर्पण करना ही गुरुसिख अपना धर्म समझता है। वैसे भी महापुरुषों समर्पण में कोई शर्त नहीं होती। समर्पण तो खुशी खुशी स्वयं को सदगुरु चरणों में भेंट करने का नाम है। जैसे एक पत्थर स्वयं को कलाकार को अर्पण कर देता है तो कलाकार उसे एक सुंदर सी मूर्ति का रूप देता है। फिर उस मूर्ति को मंदिर में स्थापित किया जाता है और उसकी पूजा आरंभ हो जाती है। सुंदर सुंदर आभूषण व पोशाक में वह और भी चमक उठती है। उसके दर्शनों के लिए भक्तों की लंबी लंबी पंक्तियाँ लग जाती हैं। कोई उस मूर्ति को भोग लगा रहा है और कोई उसके चरणों में बैठ उसे प्रभु का स्वरूप मान अपने मन की बात कह रहा है और कोई बेसहारा उससे पनाह मांग रहा है। अब सोचना यह है कि वह पत्थर जो पाँव के नीचे कुचला जा रहा था, सर का ताज कैसे बना? उत्तर स्पष्ट है, पत्थर ने तो केवल स्वयं को अर्पित किया। शेष सारी करामात तो कलाकार की है। एक जिज्ञासु भी ब्रह्म ज्ञान लेने के पश्चात स्वयं को सदगुरु के चरणों में अर्पण कर देता है। सदगुरु ज्ञान शब्द रूपी चोट मार मार कर उसके मन से अहंकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह का फालतू बोझा उतार देता है। फिर उसे सुमिरन सत्संग और सेवा रूपी छैनी से छिनता है, अपने रहमो करम की रेती से रगड़ता है और जो मूर्ति तैयार होती है उसे महापुरुष, महात्मा तथा संत का नाम दिया जाता है। अब यह महात्मा पूज्य बन गया। इसके चरणों में आकर जिज्ञासु आशीर्वाद की कामना करने लगे और गुरु रूप समझ इसको भोग लगाने लगे, चरणामृत बनाने और अपना सब कुछ न्यौछावर करने को तैयार हो गए। यह क्रांति आई कैसे? गुनहगार, पापी, कमजोर सा इंसान इतना शक्तिशाली आध्यात्मिक व्यक्ति कैसे बन गया कि वह दूसरों के गुनाह, पाप और कुकर्मों को बख्शने वाला हो गया। यह कमजोर सा व्यक्ति इतना शक्तिशाली बन गया कि अब उसे अखंड ब्रह्मांड में अपना पसार दिखने लगा। मैं तेरा, तू मेरा की प्रेम धुन हर समय सुनाई देने लगी। यह है समर्पण का चमत्कार। ऐसे ही पूर्ण समर्पित एक महान संत चाचा प्रताप सिंह जी थे।
उनके नाम के साथ जैसे प्रताप शब्द जुड़ा था, प्रताप शब्द वीरता का सूचक है। प्रताप शब्द का ज़िक्र आते ही बरबस हमें महाराणा प्रताप जी की याद आ जाती है, जिनकी वीरता के आगे बड़े बड़े सूरमा हार जाते थे। ऐसे ही वीर प्रतापी संत थे चाचा प्रताप सिंह जी। वे अक्सर कहते थे कि जियो तो गुरु के लिए और मरो तो गुरु के लिए। चाचा प्रताप सिंह जी का यह वचन समस्त सेवादारों के लिए एक प्रेरणादायक वाक्य बन गया और इसी वाक्य को सभी सेवादार अपना आदर्श मानते थे अपने सदगुरु के प्रति। महापुरुष इस बात से आप सब भी भली भांति परिचित हैं कि सदगुरु और साध संगत की सेवा कर पाना कोई आसान कार्य नहीं होता। पहले तो भांति भांति के स्वार्थों का त्याग करना होता है, इसके बाद कठिन तपस्या, अलौकिक त्याग और सागर की गहराइयों जितनी क्षमा और सहनशीलता से काम लेना होता है। तरह तरह से सेवा करके सतगुरु और साध संगत को हर प्रकार से प्रसन्न रखना होता है, तब कहीं प्रभु से प्रीत निभ पाती है। दातार की कृपा से ये सभी गुण आप में विद्यमान थे। गुरु सिख गुरु की आँख से देखता हुआ सबको समान समझता है। नर नारी, अमीर गरीब, विद्वान अनपढ़, शहरी ग्रामीण, ऊँचा नीचा, उसकी निगाह में सभी केवल इंसान हैं। गुरसिख ना ही चापलूसी करता है, ना ही चापलूसी पसंद करता है। वह प्रत्येक व्यक्ति का सत्कार इस भावना से करता है कि वह उसके परम पिता की संतान है। गुरसिख का प्यार बनावटी नहीं होता, दिखावा और पाखंड उसे भाते नहीं, यह हृदय से भी सभी का हमदर्द होता है। गुरसिख अपने कथन के अनुसार कर्म भी करता है, वह कर्मयोगी कहलाता है। उसका मन वचन कर्म समान होते हैं। गुरसिख उतना कुछ ही कहता है जितना उसके लिए उपयुक्त होता है। यह ऊँचे खोखले बोलों से डरता है, अर्थात दावा नहीं करता। गुरसिख गुरु के कानों द्वारा सुनता है, जैसे सदगुरु सत्यवाणी और दूसरों की स्तुति सुनकर प्रसन्न होते हैं, इसी प्रकार गुरसिख भी दूसरों की स्तुति सुनकर प्रसन्न होता है। गुरसिख ना निंदा करता है, ना सुनता है। निंदा दूसरों का बोझा अपने सर उठाकर पापी बनना है। पाप करने वाले को जितना दंड मिलता है, उसका हिस्सेदार निंदक बनकर उसकी सजा कम कर देता है। गुरसिख इस बात से चेतन रहता है कि कहीं सुधार की आड़ में वह निंदक या अवगुण देखने वाला ही ना बन जाए। गुरसिख अपने बोलों पर पूरा नियंत्रण रखता है, एक ही एक शब्द तोल कर बोलता है। उसकी वाणी से नम्रता, मिठास और प्यार की भावना छलकती है। गुरसिख की वाणी उसके हृदय व आत्मा से निकलती है। केवल ज़ुबान से निकले शब्द केवल कान तक रह जाते हैं। हृदय की आवाज़ हृदय तक पहुँचती है और आत्मा की पुकार आत्मा तक। इसलिए गुरसिख अपने सच्चे और पावन मन से जो वचन करता है, वह संत वाणी बनकर प्रभावशाली सिद्ध होते हैं।
गुरसिख जानता है कि हर बुराई की जड़ है गुरु से बेमुख होना। यह एक भयानक अग्नि है जिसमें गुरसिख का मानसिक अमन चैन, खुशी व आत्मिक आनंद सब कुछ जलकर राख हो सकता है। इसीलिए गुर झिड़के तो मीठा लागे। यदि गुरसिख को गुरु सख्त शब्द भी कहे तो भी उसमें गुरसिख की भलाई सुधार व गुरु के हृदय में गुरसिख के लिए प्यार छिपा होता है। हर हाल में गुरु चरणों में रहने का प्रयत्न भी करता है और प्रार्थना भी। गुरसिख जानता है कि उसकी सभी शक्तियाँ दातार प्रभु की देन हैं, या जब चाहे वापस भी ले सकता है, इसलिए दान में मिली शक्ति व वस्तु पर वह मान नहीं करता। गुरसिख जानता है कि जैसे पानी सदा नीचे की ओर बहता है, इसी प्रकार सदगुरु की रहमत भी निमाणे जीव को ही प्राप्त होती है। क्योंकि गुरसिख के जीवन की गाड़ी चल रही होती है, इसलिए गुरसिख सदा निमाना होकर रहता है। गुरसिख सदैव सदगुरु के प्यार व आशीर्वाद की कामना ही करता है। वह मानता है कि दातार को मांग लिया तो दातें तो स्वयं ही मिल जाती हैं। गुरसिख अपने गुरु से नाम धन माँगता है। नाम धन ही संतोष व तृप्ति बख्शता है। उसका अपनी इच्छाओं, लालसाओं और कामनाओं पर पूरा नियंत्रण रहता है। इश्क हकीकी गुरसिख के जीवन की पूंजी है। अपने सदगुरु के इश्क में सदा मगन गुरसिख सभी विरोधात्मक स्थितियों को हँसते हँसते झेल लेता है। उसके दामन में इतनी सहनशीलता होती है कि वह सब दुख, संकट, मुश्किलें सहन करके भी एक रस रह पाता है। गुरसिख सदगुरु के प्यार में विष को भी अमृत जानकर पी जाता है और विष पिलाने वाले को भी बुरा भला नहीं कहता। यह नर सेवा को नारायण सेवा का रूप मानता है। गुरसिख विशाल दिल वाला होता है, अपना तन मन धन संतों की सेवा में खुशी खुशी लगाता है और अपने परिवार को भी इसी मार्ग पर चलाता है। गुरसिख जानता है कि यह शरीर इस निराकार का मंदिर है और हृदय में निराकार की मूर्ति बसती है। जैसे मंदिर को साफ सुथरा और सुगंधित रखते हैं, इसी प्रकार इस मन मंदिर को भी पाके और पावन रखना है। आँख कभी मैली न हो, कान शैतान की कभी आवाज़ ना सुने, जिहवा प्रभु का ही यशोगान करे तो मन की पवित्रता भी बनी रहती है। गुरसिख की मान्यता है कि निरंकार एक वृक्ष है और मानो इसका फल फल की प्रशंसा वृक्ष की ही प्रशंसा होती है। इसीलिए गुरसिख मानो प्रेम के द्वारा ही प्रभु प्रेम की पूर्ति करता है। गुरसिख सदा ब्रह्म ज्ञान के प्रकाश में रहता है। इसी रोशनी से इसे विवेक बुद्धि मिलती है, जिससे यह भले और बुरे की पहचान करके भले की ओर अग्रसर होता चला जाता है। गुरसिख इस रोशनी को कभी बुझने नहीं देता, क्योंकि रोशनी के ओझल होने से अंधकार पैदा होगा और इस अंधकार से लालच, स्वार्थ, शैतानियत, मलिनता, झगड़े और बदी जन्म लेंगे, जो जीवन में अशांति, बैर विरोध, ईर्ष्या, द्वेष और नफरत को बढ़ावा देते हैं। इसीलिए गुरसिख इस रोशनी की कद्र करता है। गुरसिख सुमिरन सत्संग सेवा से शक्ति लेता है।
और अपने मन को गुरु दीक्षा रूपी करंट से जोड़कर अपने बल्ब को भी सही रखता है। गुरसिख सदा अपनी लकीर लंबी करने की ओर ध्यान देता है। दूसरों की देखा देखी खुद पथभ्रष्ट नहीं होता, ना ही यह दूसरे की लकीर छोटी करने की सोचता है। गुरसिख का मुख सदा सदगुरु की ओर रहता है। देश काल ते समय मुताबिक सदगुरु जिमें चलांदा ये, हुक्म यहदा सिर मत्थे रख के गुरसिख चलदा जांदा ये। गुरसिख सदगुरु के हुक्म पर कभी अपनी अक्ल या दलीलबाजी का अंकुश नहीं लगाता। सतगुरु त्रिकालदर्शी होता है, भूत वर्तमान और भविष्य का जानकार होता है, इसलिए इसके हर हुक्म के पीछे कोई रहस्य होता है। भले ही वह रहस्य उस समय दिखाई ना भी दे तो भी हुक्म मानने में ही गुरसिख की बेहतरी छिपी होती है। गुरसिख ज्ञानवान होने के साथ साथ ध्यानवान भी बनता है। सदा संतों के अमूल्य वचनों को इकट्ठा करना और उन पर चलना उसका ध्येय होता है। गुरसिख ज्ञानवान होने का अहंकार नहीं करता। वह ऐसा नहीं मानता कि बा, बाकी संसारिक लोग अज्ञानी हैं, मैं ज्ञानवान होने के कारण उनसे उत्तम हूँ। जैसे अग्नि ज्ञानवान को भी जला देती है और अज्ञानी को भी, वैसे ही अहंकार ज्ञानवान को भी उसी प्रकार नीचा गिराने का कारण बनता है जैसे अज्ञानी को। ब्रह्म ज्ञान केवल पहचान है इस शाश्वत सत्य की। केवल पहचान से ही किसी का कोई भी काम सही नहीं हो पाता जब तक कि उस पहचान को इस्तेमाल ना किया जाए। गुरसिख भी इस ब्रह्म ज्ञान को जीवन में ढालता है और आनंदित रहता है। गुरसिख तो सारी आयु सीखता ही चला जाता है। यदि उसके मन में ध्यान आ जाए कि मैं सीख चुका हूँ तो समझो कि उसका पतन आरंभ हो गया। गुरसिख जानता है कि सेवा करने की चीज़ है, करवाने की नहीं, इसीलिए उसकी जितनी मर्जी सेवा हो वह स्वयं भी उससे बढ़कर सेवा करता है और सेवा की पूंजी सदा बढ़ोतरी में ही रखता है। गुरसिख कभी अधिकारों के लिए नहीं लड़ता, वह केवल अपने कर्तव्यों का पालन करता है। अधिकार अपने आप मिल जाते हैं। अधिकारों की मांग मन मुटाव, लड़ाई झगड़ा पैदा करती है, परंतु कर्तव्यों की पूर्ति में कोई झगड़ा, कोई विवाद नहीं होता। गुरसिख सदा अपने सदगुरु का ही सहारा लेता है। इस सहारे को त्याग कर आर्थिक अथवा शक्ति का सहारा लेना उसके पतन की ओर बढ़ने का सूचक है। गुरसिख कभी अपनी समझ को सर्वश्रेष्ठ नहीं मानता। यह जानता है कि गुरु वर्गा कोई दाता नहीं है, मत यदि यही मत नहीं, इसलिए वह सदगुरु की समझ और अक्ल का प्रयोग करके अपने जीवन में निखार लाता है। गुरसिख सदा परोपकारी जीवन जीता है। अपने शारीरिक व पारिवारिक सुख व आराम को त्याग कर ज्ञान की रोशनी को फैलाने में अपना योगदान देता रहता है। गुरसिख जानता है कि परोपकार का मार्ग कांटों भरा है। इस रास्ते पर चलना स्वयं को पीड़ा देकर दूसरों को सुख देना है। कुछ कांटे उसके दामन को खींचते व उससे उलझते भी हैं, परंतु वह इस सब कुछ को सहनशीलता व धैर्य से सहन करता हुआ अपनी मंजिल की ओर अग्रसर होता चला जाता है। गुरसिख की मंजिल व जीवन लक्ष्य सतगुरु व संत जनों की प्रशंसा को पाना है, इसीलिए वह हर वह कार्य करता है जिससे उसे अपने स्वामी की खुशी मिले। गुरसिख की सबसे उत्तम पूंजी सदगुरु का प्यार होता है। वह सदगुरु का स्वरूप सदगुरु के भक्तों में देखता है। भक्तों की सेवा व सत्कार करके उनसे जो प्यार इसे प्राप्त होता है, वह उसे सदगुरु का प्यार ही मानता है और प्यार पूंजी को इकट्ठा करता चला जाता है। गुरसिख अपने परिवार को नाम रूपी खजाने की विरासत बांटता है। मायावी धन दौलत के बंटवारे में कई बार परिवार भी बंट जाता है, परंतु जो नाम रूपी संपत्ति को बांटते हैं वे बिखरने की जगह एक दूसरे से सदा जुड़े रहते हैं। गुरसिख की भक्ति घर परिवार से आरंभ होती है। घर में संतों महात्माओं का आना जाना बना रहे, सेवा सत्कार होता रहे तो घर के सभी सदस्य नाम के नशे में आनंदित रहते हैं और घर स्वर्ग सा लगने लगता है। गुरसिख का पारिवारिक जीवन एक उदाहरण होता है। जिस परिवार में बुजुर्गों का सत्कार, बच्चों को प्यार व एक दूसरे के प्रति त्याग और सेवा भावना है, वह घर परिवार किसी मंदिर से कम नहीं। गुरसिख दरिया दिल होता है। जैसे दरिया को पानी की तरह लहर दरिया के तट पर जो कूड़ा पड़ा होता है उसे बहा कर ले जाती है और तट साफ सुथरा बना रहता है। इसी प्रकार इधर उधर की छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करके गुरसिख अपना कर्तव्य करता चला जाता है। किसी के बहकावे में आकर अथवा निंदा नफरत मिलने पर अपना मार्ग नहीं छोड़ता। इस प्रकार अपने चारों ओर का वातावरण स्वस्थ बनाए रखता है। गुरसिख जानता है कि उसके जीवन का एक एक श्वास बहुमूल्य है। गुरसिख प्रभु की इस उत्तम भेंट की कद्र करते हुए अपने जीवन का प्रत्येक श्वास अमूल्य बनाने के लिए सदगुरु के चरणों के साथ जुड़कर व्यतीत करता है। इसीलिए उसका हर कार्य भक्ति में शामिल हो जाता है। गुरसिख का हर कर्म निष्काम भाव से होता है। उसका कोई भी कर्म किसी फल की इच्छा से प्रभावित नहीं होता। यदि कोई इच्छा होती है तो यही कि उसे गुरु की खुशी व कृपा मिल जाए। चाचा प्रताप सिंह जी का जन्म 27 मार्च 1927 को सिंध नवाब शाह, जो वर्तमान में पाकिस्तान में है, श्री कंवर सिंह जी के यहाँ हुआ था, जो उस समय के वहाँ के प्रतिष्ठित व्यक्तियों में शुमार थे और ईश्वर भक्त में उनका नाम शामिल था। आपके बचपन का नाम आत्माराम था। आपने सिर्फ हायर सेकेंडरी तक ही पढ़ाई की थी। उस समय देश में देश प्रेम की लहर चल रही थी, जिससे प्रेरित होकर आप भी देश की सेवा के जज्बे से सराबोर होकर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को ज्वाइन कर लिया था। आपके मन में प्रभु प्रेम की तड़प प्रबल थी। प्रभु प्रेम के चलते आप सिख बन गए और गुरुद्वारे में पूजा पाठ में समय बिताने लगे। आपको सिख धर्म में गुरु की भक्ति का जो जज्बा होता है, वह सबसे अधिक प्रभावित करता था और आपके मन में सदा यह ख्याल बना रहता था कि मैं भी एक गुरु सिख होकर सदा सब, सभी की सेवा करता रहूँ। सिख बनने पर ही आपका नाम चाचा प्रताप सिंह रखा गया। आप पढ़ाई के साथ साथ मैकेनिक का काम भी सीखते थे। आप एक कुशल रेडियो मैकेनिक थे। उस समय रेडियो का बहुत बोलबाला था। देश के विभाजन के समय आप अहमदाबाद, गुजरात में आकर बस गए। चाचा प्रताप सिंह जी यूँ तो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, पर उनका व्यक्तित्व इतना प्रभावशाली था कि सामने वालों पर उनका बरबस ही प्रभाव पड़ जाता था। उनका सेवा दल की वर्दी पहनकर घोड़े पर बैठकर समागम ग्राउंड की रखवाली वाली तस्वीर हर सेवा दल के जीवन में उत्साह और उमंग भर देती थी। सेवा दल के प्रेरणा स्रोत और सभी सेवा दल के दिलों पर राज करने वाले चाचा प्रताप सिंह जी ऐसे ही सबके चहेते नहीं थे। वह स्वयं पहले सेवा करके दिखलाते थे और सेवा दल के अधिकारी के रूप में आपने अपने साथ कार्य करने वाले सभी सेवादारों में गुरु के प्रति सेवा भावना कूट कूट कर भर दी थी। कभी भी कोई सेवा दल कमजोरी या थकान महसूस नहीं करता था। सबका साथ देना, सबके हित के में सोचना और सबसे स्नेहपूर्वक व्यवहार करने के कारण ही समस्त निरंकारी जगत में आपको चाचा जी के नाम से पुकारा जाता था। आप बच्चे, बूढ़े, जवान सभी के दिलों में राज करते थे और इसका कारण था आपका सबके साथ किया गया प्रेम पूर्वक व्यवहार, जिसके कारण आप सबके चहेते थे। एक परोपकारी भक्त वही बनता है जो अपने जीवन का श्वास श्वास गुरु के वचनों पर कर्मों के द्वारा प्रचारित करता है। उन्नीस सौ इक्यावन में अहमदाबाद में निरंकारी सत्संग का आयोजन हुआ था, जिसमें आपको लाउड स्पीकर लगाने की व्यवस्था मिली थी। आपने उस पंडाल में लाउड स्पीकर लगाए थे। सत्संग में सभी महापुरुषों की बात को चाचा प्रताप सिंह जी बड़ी तन्मयता से सुन रहे थे और भजन कीर्तन के प्रेमी होने के नाते आपको आनंद भी मिल रहा था। पर सबसे बड़ी बात चकित करने वाली तब हुई जब निरंकारी सत्संग में यह बताया गया कि भगवान को देखा जा सकता है। सत्संग समाप्ति पर आपने समय के सतगुरु शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी से प्रभु का दीदार करने की अपनी इच्छा जाहिर की। गुड़ते सिफत नहीं कुछ पल्ले, नीचो नीच अण जान हमें, मेहर तेरी दे साए हेठा, आ पहुँचा भगवान हमें, हाथ जोड़ के बैंती मेरी, लख लख वारी ये प्रणाम। अवतारी कहे सुन जग दे साईं, झोली पदे अपना नाम। सत्संग समाप्ति पर आपने समय के सदगुरु शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी से प्रभु का दीदार करने की अपनी इच्छा ज़ाहिर की। तब बाबा जी ने उन्हें कहा कि आपको सुबह परमात्मा के दर्शन कराएँगे। प्रभु का दर्शन होगा यह सुनकर ही चाचा प्रताप सिंह जी को रात भर नींद नहीं आई। जिस प्रभु की तलाश में इतने दिनों से मन में इच्छा थी, समय के पैगंबर ने सहज में ही कह दिया कि सुबह दर्शन कराएँगे। इसी बात से मन में एक अजीब सी हलचल बन गई, एक व्याकुलता सी पैदा हो गई। जैसे तैसे रात गुजरी, सुबह होते ही आप एक बार फिर सतगुरु बाबा जी के चरणों में पहुंचकर अपनी इच्छा प्रकट की। तब समय के मुर्शद सतगुरु बाबा अवतार सिंह जी महाराज ने आपको इस रमे हुए राम का दीदार कराया, आत्म साक्षात्कार करवाया। आप इस निरंकार प्रभु के दर्शन होते ही एकदम निस्तब्ध हो गए। आपको पूर्ण शांति प्राप्त हुई। आपके मन में जिस परमात्मा प्राप्ति की लगन बचपन से बनी हुई थी, उसको अपने अंग संग पाकर आप अपने आप को एकदम भाग्यशाली महसूस करने लगे। अब तो आप इस निरंकार से दिन रात बातें करते, इसको हर पल निहारते और इसी तरह समय बिताने लगे। पर मन में अभी भी बेचैनी बनी हुई थी, क्योंकि आपका मन तो सदा से गुरु सिख बनकर संतों भक्तों की सेवा करने की थी। यह भावना अब और प्रबल हो चली थी और आपके मन में अपने सदगुरु के दर्शन की अभिलाषा प्रबल होने लगी। आपको अब अहमदाबाद में अपने लिए कुछ काम करने का मन ही नहीं रहा। आपके मन में अपने सदगुरु के चरणों में रहकर उनकी सेवा करने की इच्छा होने लगी। जब से ब्रह्म ज्ञान मिला तब से आप हमेशा इसी धुन में लगे रहते। जब तक शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज अहमदाबाद में रहे, तब तक आप अपने आप को सतगुरु के चरणों में समर्पित रखा और एक दिन अपने मन की भावना को अपने सतगुरु के श्री चरणों में विनम्रता पूर्वक रख दी कि हुजूर दास को भी सेवा बख्शें। सतगुरु बाबा जी ने आप जी को कहा, जब जी चाहे दिल्ली आ जाना। बाबा जी जिस दिन दिल्ली पहुँचे, अगले दिन चाचा प्रताप जी भी दिल्ली पहुँच गए और यहाँ आकर आप सतगुरु के चरणों में सेवा में लग गए। सेवा करते वक्त आप यह भी भूल गए कि आपकी अहमदाबाद में टेम्परेरी नौकरी भी है, डेली बेसिस वाली, जहाँ से छुट्टी लिए बगैर ही आप दिल्ली आ गए थे।
आप सदगुरु सेवा के दीवाने हो गए थे। जब आपको पंद्रह दिन बीत गए, तब एक दिन स्वयं बाबा जी आपको बुलाकर बोले कि प्रताप जी, नौकरी भी जरूरी है, इसलिए आप वापस अहमदाबाद लौट जाएं। आपने सतगुरु की आज्ञा को सतवचन करके माना और वापस अहमदाबाद चल दिए। रास्ता तो सतगुरु और निरंकार की याद में कट गया, पर जब ये अहमदाबाद पहुंचे तो आपको ध्यान आया कि अब नौकरी तो रेडियो विभाग में डेली बेसिस पर थी, इतना दिन गैर हाजिर रहने के बाद चली गई होगी। फिर भी आप सीधा कंपनी के ऑफिस में गए। वहाँ जाकर आपके हैरानी की सीमा ना रही जब आपके साथियों ने कहा कि प्रताप जी, आपकी नौकरी पक्की कर दी गई है। आपको लगा कि दोस्त हंसी मजाक कर रहे हैं, पर जब मैनेजर ने बताया कि आपकी लगन, मेहनत और संजीदगी के साथ काम करने की भावना को देखकर आपकी नौकरी पक्की कर दी गई है। अब आप एक रेगुलर कर्मचारी की तरह हो गए हैं और आपको वह सब सुविधा प्राप्त होगी जो एक रेगुलर एम्प्लॉई कर्मचारी को मिलता है। इस घटना से आपके जीवन में सेवा भाव और गुरु भक्ति की भावना को और मजबूत कर दिया। आप सोचने लगे कि मैं पंद्रह दिन सेवा की तो दैनिक मजदूर से परमानेंट मजदूर बन गया। अगर मैं सतगुरु के चरणों में पूरी निष्ठा से सेवा करूं तो मेरा लोक और परलोक दोनों संवर जाएगा। सतगुरु की सेवा सफल है, जे कोई करे चित लाए। यह गुरबाणी के शब्द का अर्थ समझ में आने लगा और आपने मन ही मन सोच लिया कि अब आगे का पूर्ण जीवन सतगुरु चरणों में ही बिताना है। आप अपनी पक्की हो चुकी नौकरी छोड़कर सीधा गुरु के चरणों में पूर्ण समर्पित हो गए। उसके बाद उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ अस्सी तक आपने मन कर्म वचन से अपने सतगुरु की अंतिम सांस तक सेवा करते रहे। उस समय सतगुरु बाबा जी पहाड़गंज दिल्ली में दो नंबर गली में रहते थे और NIRANKARI कॉलोनी में भवन निर्माण का कार्य चल रहा था। आप पहाड़गंज में ही सतगुरु के निजी सेवक बनकर सेवा करते रहे। जवानी की आयु थी, जोश व शक्ति दोनों गुरु की कृपा से भरपूर थी। आप पहाड़गंज में गुरु परिवार व गुरु के दर्शन को आने वाले महापुरुषों के लिए लंगर सेवा या उनकी व्यवस्था में अपने, अपने आप को समर्पित रखते थे। उन दिनों पहाड़गंज वाले मकान में भी बिजली की सुविधा नहीं थी। छत के नीचे एक बड़ा पंखा लगा हुआ था जिसको रस्सी से खींचकर पूरे कमरे में हवा का प्रबंध किया जाता था। आपका काम पंखे की रस्सी खींचकर संतों को हवा देने के था।
इसके साथ साथ आप राजमाता जी और जगत माता बुधवंती जी के साथ लंगर में भी हाथ बटाते थे। उस जमाने में चूल्हे और अंगीठी पर ही सभी संतों महापुरुषों के लंगर की व्यवस्था होती थी। पहाड़गंज से साइकिल से सात से आठ किलोमीटर दूर निरंकारी कॉलोनी में बिजली की लाइट फिटिंग की सेवा आप करते थे। आप कभी सेवा करते हुए थकते नहीं थे। आपका कहना था कि दास का जन्म ही हुआ है सबकी सेवा करने के लिए। उन दिनों निरंकारी कॉलोनी जैसा आज दिखता है वैसा नहीं था। तब किंग्सवे कैंप तक तो ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था थी, उसके आगे तक कोई व्यवस्था नहीं थी। निरंकारी कॉलोनी तब एक सुनसान जगह वाली होती थी। ना कोई बस, ना स्कूल, ना निकट में कोई बाजार, ना अस्पताल, ना बिजली आदि की व्यवस्था ही थी। उस समय निरंकारी कॉलोनी में रहना किसी चुनौती से कम नहीं था, पर सभी महात्माएँ और आपने उस समय को बड़ी ही सहजतापूर्ण तरीके से निकाला और हर चुनौती का सामना किया। आपने एक हाथ रिक्शा चलाना सीख लिया और अपने साथ में और कई सेवादारों को जोड़ लिया और ये अपने सदगुरु की सेवा में लगे रहे। किंग्सवे कैंप से ज़रूरी सामान, लंगर का सामान निरंकारी कॉलोनी तक लाने ले जाने की सेवा आप निरंतर करते रहे। बाकी समय कोठी की सेवा में लगे रहते। आप बहुत कम बोलते थे, खामोशी से सेवा करते और बारीकी से किसी भी बात का अवलोकन करते और किसी समस्या का समाधान निकाल लेते थे। आप अपने हर काम को गुरु की आज्ञा से ही शुरू करते थे। सदगुरु के चरणों में अटूट विश्वास और श्रद्धा के कारण ही आप जटिल से जटिल काम को भी चुटकी में हल कर देते थे। आपका विवाह शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज के आदेश पर बत्तीस वर्ष की आयु में दिल्ली किशन नगर के निवासी भाई साहब दयाल सिंह जी एवं अवतार कौर जी की सुपुत्री सुरेंद्र कौर जी से हुई। आपके तीन बेटे हैं बलबीर सिंह जी, परमजीत सिंह जी और शमशेर सिंह जी। बलबीर सिंह जी और परमजीत सिंह जी इंग्लैंड के साध संगत के सक्रिय सदस्य के रूप में कार्य करते हैं और आपके छोटे बेटे शमशेर सिंह जी आज भी निरंकारी कॉलोनी में आज भी सेवा में रत हैं। आपकी तरह आपकी धर्मपत्नी सुरेंद्र कौर जी साध संगत को सदगुरु की सेवा का महत्व समझाती हैं। आपका पूरा परिवार सतगुरु चरणों में लगा हुआ है। आपकी अनुपम सेवा और अटूट प्यार की भावनाओं ने सतगुरु को रिझा लिया था। आपकी शादी के समय शगुन में पाँच सौ रुपये मिले थे, जिससे जगत माता बुधवंती जी ने दो सोने की चूड़ियाँ आपकी पत्नी के लिए बनवा दी थी। जब शहंशाह जी के लिए एक गाड़ी प्रचार में जाने के लिए खरीदी गई तो आपका ध्यान इस तरफ गया कि गर्मी ज़्यादा होने के कारण और लगातार गाड़ी में चलने से सतगुरु बाबा अवतार सिंह जी महाराज को तकलीफ़ होती है तो आपने अपनी पत्नी के सोने की दोनों चूड़ियाँ बेचकर गाड़ी में एसी लगवा दी थी। आपने अपने कर्मों से सिद्ध कर दिया था कि आप अपने सदगुरु के चरणों में पूर्ण समर्पित थे। आप हमेशा कहते कि सेवा कोई छोटी बड़ी नहीं होती, सेवा तो सिर्फ़ सेवा होती है जो आनंद का स्रोत बनकर जीवन में बाहर लाती है। एक बार निरंकारी कॉलोनी में सफ़ाई कर्मचारियों ने हड़ताल कर दी। हड़ताल के कारण जगह जगह गंदगी की ढेर लग गई। सारा जनजीवन व्यस्त हो गया, क्योंकि समस्या का समाधान सरकार के हाथ में था, इसलिए किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। दो तीन दिन के बाद निरंकारी कॉलोनी में एक सलवार समीज पहनकर घूंघट काढ़ कर सभी लोगों के घरों में शौचालय की सफ़ाई कर रही थी एक औरत। कई घरों में सफ़ाई करने के बाद उस समय के प्रधान लाभ सिंह जी ने लोगों से कहा कि आप जानते हो ये औरत कौन है? तो लोगों ने कहा कि नहीं, मुझे नहीं पता है। तब प्रधान लाभ सिंह जी ने आप क्या घूंघट उठा करके सबके सामने आपका नूरानी चेहरा दिखाया और तब लोगों ने समझा कि ये औरत नहीं है तो स्वयं चाचा प्रताप सिंह जी हैं। आपकी ये सेवा और लगन देखकर सब नतमस्तक हो गए और सभी को समस्या का समाधान भी मिल गया। आपसे प्रेरणा लेकर कई लोग स्वयं अपने घर की सफ़ाई में लग गए। आप कभी भी अपने उच्च अधिकारी होने पर गुमान नहीं करते थे। बस आपका एक ही उद्देश्य था कि अपने जीवन के अंतिम क्षणों तक प्राणी मात्र की सेवा करना, अपने सदगुरु के हर आदेशों का सतवचन मानकर पूरा करना। उन दिनों पर आया संगतें घरों में ही हुआ करती थीं। एक बार जब पहाड़गंज में समागम का प्रोग्राम हुआ तो कुछ लोगों के विरोध के कारण पुलिस की सहायता ली गई। उस समय कोई सेवा दल नहीं था, तभी से सेवा दल की आवश्यकता महसूस हुई। उसके बाद सभी संतों के मन में खुले प्रोग्राम करने की प्रबल इच्छा जागृत हुई, जिससे सारे संसार तक इस सत्य की आवाज़ को स्पष्ट रूप से पहुँचाया जा सके। ऐसा प्रोग्राम करने के लिए योजना बनने लगी। आखिर उन्नीस सौ तिरपन में श्री जोगिंदर सिंह खुराना जी गांधी मैदान दिल्ली में लाउड स्पीकर लगाने की अनुमति ले आए। इस प्रोग्राम के लिए 20-25 नौजवानों ने एक ग्रुप भी तैयार कर लिया, जिसने इस प्रोग्राम का सारा कार्यभार संभाल लिया। इस समागम के भव्य कवि दरबार में आओ दसिए दारू बीमारियाँ दा समस्या पर बोलते हुए विभिन्न कवि सज्जनों ने इस सत्य की ओर ध्यान आकर्षित कराया और शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी की हजूरी में गांधी मैदान दिल्ली में यह प्रोग्राम बड़ी सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। उन्नीस सौ उनतीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक तो सभी महात्माओं के लिए लंगर पकाना, कपड़े धोना, रहने और आराम की व्यवस्था करना आदि सेवाएँ तो शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी एवं जगत माता बुधवंती जी और उनके परिवार के सदस्य ही करते रहे। भारत आकर उन्नीस सौ पचपन तक संगतों व समागमों की व्यवस्था कुछ संत मिलकर करते रहे, परंतु इस तरह की सेवा की लगन व युक्ति तो स्वयं बाबा अवतार सिंह जी और जगत माता जी की सिखलाई पर ही होते थे। अब शहंशाह जी को यह ध्यान आया कि संगतों में कुछ ऐसे कर्मठ संत महापुरुष सामने आए जो अपनी इच्छा से स्वयं सेवक बनकर अनुशासन में रहते हुए संगतों की पूरी जानकारी, पूरी व्यवस्था को सही ढंग से निभाएँ। शहंशाह जी का ध्यान जब नौजवानों तक पहुँचा तो बहुतों ने इस सेवा के लिए अपने आप को समर्पित करने की सोची। शहंशाह जी का इशारा मिलते ही चाचा प्रताप सिंह जी, संत बलवंत सिंह जी निर्माण, श्री गोपाल सिंह जी प्रेमी और जोगिंदर सिंह जी खुराना ने मिलकर उन सेवादारों का गठन किया, जो स्व इच्छा से साध संगत में सेवा करने के लिए तैयार हुए। संत निरंकारी सेवा दल में सभी धर्मों, जातियों, वर्गों के लोग अपनी जाति, मजहब, पदवी, विद्वता, दुनियावी पद का त्याग कर केवल मानव मात्र की सेवा के लिए शामिल होते रहे। ये सेवादार अनुशासन में रहकर सेवा करते। संत निरंकारी सेवा दल में पुरुषों के साथ बहनों की भी भागीदारी बढ़ने लगी। सन उन्नीस सौ पचपन छप्पन में जब विधिवत रूप में महापुरुषों का सेवा दल तैयार हो रहा था, तब साथ में राजमाता कुलवंत कौर जी ने स्वयं भी वर्दी पहनी और अन्य बहनों को भी वर्दी पहनाकर सेवा के लिए तैयार किया। लंगर पकाना, कपड़े धोना, संगतों में बहनों व बच्चों को बैठने में सही ढंग से व्यवस्था करना, नमस्कार की लाइन बनवाना व पंडाल से लेकर लंगर में भाइयों के साथ साथ बहनें भी बढ़ चढ़कर सेवा करने लगी। निरंकारी सेवा दल निरंकारी मिशन का एक सक्रिय अंग बन गया। सेवा दल को निरंकारी मिशन की रीढ़ की हड्डी कहना भी कोई अतिशयोक्त नहीं होगी। इस सेवा दल को अनुशासनबद्ध तरीके से चलाने के लिए केंद्रीय सेवा दल बोर्ड बनी, जिसमें आरंभिक सदस्य श्री बलवंत सिंह जी निर्माण, श्री खेमराज जी चड्ढा व चाचा प्रताप सिंह जी और श्री गोपाल सिंह जी प्रेमी के साथ साथ जोगिंदर सिंह जी खुराना। उन्नीस सौ छप्पन में सेवा दल का गठन हुआ। सेवा दल के केंद्रीय बोर्ड में चाचा प्रताप सिंह जी को मुख्य शिक्षक के पद पर सुशोभित किया गया।
पर आपने कभी भी अपने मन में इस पद का अभिमान नहीं आने दिया और अपने आप को एक आम सेवक की भांति ही माना। सेवा दल को नियमित ट्रेनिंग देने के लिए आप स्थान स्थान पर सेवा दल कैंप लगवाते थे, जहां व्यायाम, पीटी परेड के साथ साथ संगतों और समागमों में सुंदर व्यवस्था बनाने की सीख आप देते रहे। बड़े बड़े शहरों में आप सेवादार महापुरुषों के साथ शोभा यात्रा के रूप में आप गलियों तथा बाजारों में घूमते ताकि मिशन का संदेश जन जन तक पहुंचाया जा सके। बड़े बड़े समागम व सतगुरु बाबा जी के प्रोग्राम संपन्न होने के बाद सेवा दल की थकान उतारने के लिए सभी सेवादारों को एक दूसरे की टांगें दबाने के लिए आप कहते थे। आप सेवादारों के खान पान का पूरा पूरा ध्यान रखते थे कि उन्हें हमेशा शुद्ध व पौष्टिक आहार मिलता रहे, जिससे वे स्वस्थ रहें और खुले मन से साध संगत की सेवा करते रहें। आप बाबा अवतार सिंह जी और बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के साथ साथ परछाई की तरह लगे रहे। इसीलिए आपको आम बोलचाल की भाषा में बाबा जी का अंग रक्षक भी कहा जाता था। आप हमेशा दिखावे की सेवा के खिलाफ थे। आप कहते थे कि सेवा दिल से निष्काम भाव से की जानी चाहिए। इसीलिए कई बार बाबा अवतार सिंह जी एवं बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज अपने प्रवचन में आपकी सेवा की मिसालें दिया करते थे। ऐतिहासिक मसूरी कॉन्फ्रेंस में तो बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज ने आपकी सेवा पर अपनी स्वीकृति पर मुहर लगाकर आपको शिरोमणि सेवक की दर्जा से सम्मानित किया। आप सेवा के हर अवसर को निरंकार प्रभु की रहमत समझकर सेवा में जुट जाते थे। कई सम्मानित समाज सेवक भी छूत के रोगियों के करीब जाने से घबराते थे, लेकिन आपको यदि किसी भी छूत रोगी के बारे में पता लगा तो निसंकोच उसकी सेवा में लग जाते। ज़रूरत पड़ती तो अस्पताल में भी भर्ती करवाते, नहीं तो रोगी को अपने घर में रखकर उसका उपचार का ध्यान हमेशा रखते थे। चाचा प्रताप सिंह जी ने अपने बच्चों को भी सेवा दल की वर्दी पहनाई। आपने अपने जीवन में सेवा दल की वर्दी को इतना महत्वपूर्ण बना दिया कि नौजवानों ने स्वयं ही सेवा दल में भर्ती होना प्रारंभ कर दिया। आपका कहना था कि सेवा दल की वर्दी साक्षात गुरु का वरदान है। आपकी प्रेरणा का ही इतना प्रभाव पड़ा कि नौजवान इस वर्दी को अपनी प्रतिष्ठा का चिन्ह मानने लगे और समय आने पर नौजवानों ने अपने प्राणों की बाजी भी इस वर्दी के आन बान शान के लिए लगा दी। चाचा प्रताप सिंह जी नम्रता की प्रतिमूर्ति थे।
इसके साथ युक्ति और कुशलता भी आप में कोट कोट कर भरी थी। नौ युवकों के सदा ही आप प्रेरणा स्रोत बने रहे। निरंकारी जगत इनके महान कर्मों को कभी नहीं भुला पाएगा। एक बार की बात है, बहन सुशीला जी अपनी आप बीती बता रही थी। चाचा प्रताप जी सतगुरु की हर बात को अपने जीवन का लक्ष्य मानते थे। उनका सोचना था कि गुरु के वचन से ही जीवन खिल उठता है, जीवन में निखार आती है। एक दिन चाचा जी ने मुझसे कहा कि सुशीला जी, आप आज तू मुझे सिंधी कढ़ी बना करके खिला। मैंने खाना तैयार किया। चाचा जी जैसे खाने लगे तो बाबा गुरबचन सिंह जी बाहर से आवाज़ दे दी, प्रताप सिंह जी जल्दी आओ, अभी पहाड़गंज जाना है। चाचा जी एकदम खड़े हो गए और पहाड़गंज जाने लगे। मैंने देखा बाहर थोड़े महापुरुष बाबा जी को नमस्कार कर रहे थे। मैंने कहा, चाचा जी थोड़ा सा तो खा लो, अभी तो बहुत सारे महात्मा नमस्कार कर रहे हैं। लेकिन चाचा जी ने कहा, नहीं, बाबा जी का हुक्म पहले, और एकदम सतगुरु के सम्मुख खड़े हो गए। आपका सदैव कहना था कि इंतजार गुरु को नहीं, गुरसिखों को करना चाहिए। सतगुरु तो ब्रह्मांड का मालिक है, जो चाहे जैसा चाहे जब चाहे कर सकता है, परंतु गुरसिखों को सतगुरु के इशारे को समझना होता है। 24 अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को आप बाबा जी की कार के आगे वाली गाड़ी में थे। भवन में पहुंचकर जैसे ही आप बाबा जी के कार का दरवाज़ा खोलने के लिए आगे बढ़े, पहले से ही छिपे हुए हत्यारों ने गोलियां चलानी शुरू कर दी। इस प्रकार गुरु और गुरु भक्त की जीवन लीला एक ही समय समाप्त हो गई। मौत को सबसे पहले खुद गले लगाया। जब तक तन में सांस रहा गुरु की सेवा में लगे रहे। निर्भीक योद्धा, भक्त शिरोमणि, निस्वार्थ सेवक वीर प्रताप सिंह जी आज साकार रूप में हमारे बीच में नहीं हैं, परंतु उनकी कर्मठता, सेवा भाव और गुरु भक्ति युगों युगों तक निरंकारी सेवादारों और संसार के सभी गुरसिखों के लिए प्रेरणा स्रोत बना रहेगा। 11 मई 1980 रविवार को निरंकारी सेवा दल की ओर से आयोजित श्रद्धांजलि समारोह में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी ने सेवा दल के भूतपूर्व मुख्य शिक्षक शहीद प्रताप सिंह जी की सेवाओं की चर्चा करते हुए फरमाया, साध संगत जी, आज यहाँ निरंकारी जगत के महान सेवादार वीर प्रताप सिंह जी के जीवन से प्रेरणा लेने के लिए आपने कई महापुरुषों को सुना।
कि उन्होंने कैसे जीवन जिया। जब से वे मिशन में आए, तब से ही सतगुरु की सेवा में लगे रहे। उन्होंने अपने शरीर का कभी परवाह नहीं किया। ज़िम्मेदारी का भारी से भारी वज़न भी वे अपने कंधों पर उठाते रहे। आज संसार में किसी को भी कोई छोटी सी पदवी मिल जाए तो उसे एक मिनट भी नहीं लगता दूसरों पर हुक्म चलाना शुरू कर देता है। लेकिन उस महापुरुष का हुक्म यही था कि खुद काम करना शुरू कर देते थे। हम भी ऐसे सेवा भावना अपने मनों में रखें, दूसरों को छोटा ना समझें, अदना ना समझें, बल्कि सबको अपने से हमेशा ऊँची पदवी ही दें। उन्हें प्यार से सब चाचा जी कहते थे। अभी आपने उनके परिवार को सुना, उनमें कितनी गुरमत की भावना है। चाचा जी जब भी दास को मिलते, अपने बच्चों के हाथ पकड़ लेते और कहते, इनको नमस्कार करो। साथ में यह अरदास करते कि मेरा पूरा जीवन आखिरी श्वास तक सदगुरु के चरणों में लगा रहे। इन बच्चों पर भी रहमत करो कि ये आखिरी श्वास तक सेवा ही करते रहें, गुरु घर के कुकर बन के रहें। उस दिन जब यह घटना घटी तो उनका लड़का बलबीर, जिसे आपने अभी सुना, वही था। उसकी भावना जैसे उसके पिता ने अपने बच्चों में भरी, वैसे ही प्रकट हुई। जब गोलियाँ चली, तब बच्चा अपने पिता की तरफ़ नहीं भागा, बल्कि दौड़कर गुरु के ऊपर लेट गया, ताकि बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज को कुछ ना हो। साध संगत भक्तों की ऐसी भावना होती है, वे पहला दर्जा हमेशा गुरु को ही देते हैं। जब ऐसी कोई घटना घटित होती है, तभी इंसान का पता चलता है कि वह कितना गुरसिख है और कितना गुरु के कहने पर चलता है। साध संगत जी अनेकों बातें यहाँ प्रबंधकों ने भी की है, जो भी हमें आदेश मिले हैं, हमने इन आदेशों को मानना है। हम देखते हैं कि जब हमने सफ़ाई करनी होती है तो झाड़ू के सारे तिनकों को अगर इकट्ठा करके बांधा जाए, फिर उससे सफ़ाई की जाए तो अच्छी सफ़ाई होती है। लेकिन अगर हम दो चार तिनके ले लें तो सफ़ाई की बजाय उल्टा और गंदगी डालने का कारण बनते हैं। इसीलिए जितने भी इस मिशन को मानने वाले सतगुरु के प्यारे हैं, सबको एक होकर ये आवाज़ दुनिया तक पहुंचानी आवश्यक है। जो भी हो रहा है, ये सारे खेल सच्चे पातशाह के अपने होते हैं। इसलिए किसी ने घबराने की कोई बात नहीं है। हमने अपने आप को ठीक रखना है, फिर कोई बात गलत कैसे हो सकती है। यह जो शांति का हमारा मार्ग है, हम सारी मानवता के लिए प्यार बांटते हैं, हमने इसी मार्ग पर चलना है और कभी मनमानी नहीं करनी। दास यही अरदास करता है कि इस गुरसिख ने, चाचा प्रताप सिंह जी ने जिस प्रकार अपना जीवन सेवा में लगाया, सब ऐसी ही भावना से युक्त हो जाएँ।
और जैसे वे कभी किसी प्रकार की परवाह नहीं करते थे, हम भी वैसे ही बने। दास तो उनकी सेवा को बचपन से ही देखता आया है। जब मसूरी में भवन बना तो महापुरुषों ने देखा ही होगा कि इतनी बड़ी इमारत कैसे खड़ी हुई। उन्होंने रोजाना देहरादून जाना, वहाँ से ट्रक में बजड़ी भर कर लाना और फिर खुद भी महापुरुषों के साथ मिलकर बिछाना। इस प्रकार उस विशाल भवन में उनका विशेष भाग रहा है। साध संगत उनका हमेशा ध्यान रहता था कि मैं हर पल सेवा में लगा रहूँ, इसीलिए ऐसी ही भावना हम भी अपने अंदर रखें, ताकि जैसे गुरु की कृपा उन पर हुई वैसे ही हम पर होती रहे। यह भाग संत निरंकारी पत्रिका जुलाई 1980 से लिया गया है। 2 नवंबर 1980 को बाबा जी अपने विचारों में कहा, मुझे आज शहीद प्रताप सिंह जी की आत्मा इस पूरे सेवा दल में नजर आती है। जिस तरह वह कभी अपनी पदवी का अभिमान नहीं करते थे और हर किसी के काम आने में खुशी महसूस करते थे, आज भी उसी भावना को बनाए रखें। गुरुदेव हरदेव ने सत्य के खातिर चाचा प्रताप सिंह जी एवं अन्य संतों के तप त्याग की भावना से किए गए योगदान का जिक्र करते हुए फरमाया, उनकी कुर्बानी का कद्र करते हुए प्यार को बढ़ाना है, गुरमत को बढ़ावा देते हुए विशाल हृदय वाले बनकर एक सच्चे गुरसिख की भांति व्यवहार करेंगे तो हम उनके बलिदान का कुछ मूल्य चुका पाएंगे। सजग और सचेत होकर सकारात्मक सोच के आधार पर अग्रसर होना है। सत्य को अपनाकर मानवता के रास्ते पर चलकर धर्म का बोलबाला करना है। प्रीति, नम्रता, विशालता एवं दास भावना जैसे गुणों से युक्त होकर सत्य को जन जन तक पहुंचाना है। संतों का जीवन ही देश, दुनिया, समाज के लिए प्रेरणा का स्रोत होती है। महात्मा हमेशा ही सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय का भाव मन में रखते हैं। ऐसे ही वीर संत थे चाचा प्रताप सिंह जी, जिन्होंने अपनी सेवा से सतगुरु को रिझाया, जिन्होंने सेवा की महत्व को समझाया, जिन्होंने हर मानव के मन में सेवा का भाव जागृत हो यह भाव अपने कर्म के द्वारा दिखाया। सेवा सिर्फ और सिर्फ सीमित जगह में नहीं होती, बल्कि चाचा प्रताप सिंह जी ने यहाँ तक समझाया कि जब जहाँ जैसी आवश्यकता हो वहाँ पर सेवा के लिए अपने आप को तत्पर रखना चाहिए। चाहे भवन निर्माण हो, चाहे कॉलोनियों में सफाई की सेवा हो, जहाँ भी उन्हें अवसर प्राप्त हुआ वहाँ एक प्रतिनिधित्व के स्वरूप में सबको सेवा के लिए प्रेरित किया और युवाओं के लिए भी वह सेवा दल के गठन में अहम भूमिका निभाते रहे। हमेशा सेवा दल को प्यार देना और सेवा दल का ख्याल रखना उन्होंने अपने जीवन का अंग बना लिया था। ऐसे संत जिन्होंने सदा ही गुरु की भक्ति को महत्व दिया, गुरु रीझे ऐसे कर्म किए। आइए हम सभी ऐसे संत से प्रेरित होते रहें।
और हमेशा ऐसे संतों के आचरण को अपने जीवन में उतारते रहें। सतगुरु का शुक्रगुजार होते हुए अपने जीवन की यात्रा को तय करें। धन निरंकार जी।